दोस्तों, आपके दिमाग में एक बात उठती होगी कि आज आखिर जो भारत के युवा हैं वो narendra Modi के दीवाने क्यों हैं, क्योंकि आपको भली भांति पता है कि narendra Modi की जो पर्सनालिटी है वो विश्व के किसी भी नेता में पर्सनालिटी नहीं है। भले ही narendra Modi अपने सैलरी का बहुत सारा ऐसा पैसा है जो कि दान में दे देते हैं, कहीं पर भी भारत के किसी भी जगह पर किसी में वहाँ पर विकास करने के लिए अपनी सैलरी से पैसा काट करके दे देते हैं और अपने अकाउंट में पैसा नहीं रखते हैं। और उनका यही बात किया जाता है कि नौ नौ लाख के वो पोशाक पहनते हैं, लेकिन उनका जो पर्सनालिटी है वो विश्व के सभी नेताओं से अलग है। तथा यही कारण है कि भारत के बहुत सारे ऐसे युवा हैं जो कि उनको अपना आदर्श मानती है तथा उनका समर्थन करती है। तथा उनका सबसे बड़ी चीज़ है जो है पर्सनालिटी, क्योंकि पर्सनालिटी के बल पर ही आज narendra Modi करोड़ों युवा के चहेते बने हैं। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि किस तरह से उन चुतियों का मुंह बंद है जो चुतिया narendra Modi के 9 लाख के सूट पर हाला करते हैं, हाला मचाते हैं और अलग-अलग प्रकार से बयान देते हैं, जो कि आप सुनते हैं, जो कि बहुत ही अपमानजनक तथा घटिया सोच होती है उनकी। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि जिस तरह से राहुल गांधी चीखने चिल्लाने लगता है कि narendra Modi इतना महंगा कपड़ा पहनते हैं, जिस तरह से kejriwal चिल्लाने लगता था, अखिलेश चिल्लाने लगता था, नीतीशवा चिल्लाने लगता था, तेजस्विया चिल्लाने लगता था, और भी ओवैसी तो वैसी जितने भी लोना लहसुन हैं सभी लोग उसी प्रकार से चिल्लाते थे narendra Modi के पर्सनालिटी को देख करके, उनके पहनावा को देख करके, उनके पोशाक को देख करके। लेकिन आज सभी के पिछवाड़े में मिर्ची जमी हुई है, मुंह पर बर्फ जमी हुई है और भी पता नहीं कितना घटिया घटिया चीज़ उनके मुंह में जमी हुई है ना, क्योंकि लेकिन आज उनके मुंह से एक भी शब्द नहीं निकल रहा है कि आखिर बिल्डिंग के मरम्मती के नाम पर kejriwal के महल को shishmahal आखिर कैसे बना दिया गया, 9-9 लाख के पर्दे कैसे बना दिए गए, लेटरिन करने वाला जो पेन होता है वो 4-4 करोड़ के कैसे लगा दिए, और भी अलग-अलग प्रकार से पैंतालीस करोड़ रुपए किस प्रकार से kejriwal के सिर्फ महल जो था वो एक छत गिर गया था और उसके रिपेयरिंग में इतने पैसे किस तरह से घुसा दिए गए। आज किसी भी चूतिए के मुंह से यह नहीं निकल रहा है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि ये है उनकी बाप की उन, उसके उनके आकाओं की जो काम है वो ऐसा हुआ है। लेकिन उन लोगों को तनिक भी शर्म नहीं आती है कि जो अपने सैलरी से, प्रधानमंत्री अपने सैलरी से जो कुछ भी करता है उसको कभी नहीं देखा जाता है। आज आखिर narendra Modi अपना ऑफिस कभी नहीं बनाए। उन्होंने जब काम करना शुरू किया 2016 में तो मनमोहन सिंह द्वारा बनवाई गई ऑफिस से ही काम किया, लेकिन वो अपने यहाँ वहाँ आने जाने के लिए, समय बचाने के लिए, जब आज डेवलपमेंट का समय है, जब वो अपना अपना एक नया सा एरोप्लेन बनवाए तो उसमें इन चुतियों की पिछवाड़े में फिर से मिर्ची सुलगने लगी तथा वो लोग आकर के इसका विरोध करने लगे। लेकिन अभी तक आपने देखा कि जिस तरह से करोड़ों रुपए का गबन कर लिया गया kejriwal के महल बनाने के को लेकर के और रिपेयरिंग के नाम पर बहुत सारे ऐसे रूम थे, कमरे थे, उसे नया बना दिया गया। बहुत सारे ऐसे चीज़ थे जो नौ नौ लाख के तो वहाँ पर पर्दे लगाए गए। सोचिए कि कैसा पर्दा होगा जिसमें आठ दस पर्दे लगाने में नौ लाख रुपया खर्चा हो जा रहा है। तो इस पर किसी भी विपक्ष के द्वारा, किसी भी नेता के द्वारा एक शब्द भी नहीं बोला गया। लेकिन यही देखते हैं कि जब भारत का प्रधानमंत्री, जो कि भारत का प्रतिनिधित्व अच्छे से करता है, जब वो अपना कपड़ा यदि महंगा पहन लेता है तो इस पर सभी लोगों को मिर्ची लगने जाती है। तो आप सोच सकते हैं कि इससे घटिया और इन विपक्षियों की सोच क्या हो सकती है, इससे गंदा उनकी क्या मानसिकता हो सकती है।